Hello, what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see JSON Web Token. जी हाँ गाइस, आज का वीडियो सच में बहुत ही ज़्यादा औसम होने वाला है, आपको मज़ा आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, हमें JSON Web Token लगेगा एंड वो उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्यों मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। So we, uh, we are, uh, in our like user hyphen model वाला पेज। सो गाइस मैंने, uh, यहाँ पे डेटा पेस्ट कर दी। डेट इज सबसे पहले तो ये JSON Web Token किया है गाइस, एक open standard like that defines the compact and self contained way for securely transmitting the formation, basically information between parties as a JSON object. So, uh, जे, uh, ये जो JSON, uh, Web, uh, Token से ये दो काम, आई मीन ये दो चीज़ों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। That is your authentication and then your authorization. Interview वाले आपसे पूछ सकते हैं what is this authentication and then authorization. So authentication is like कि आप किसी को आइडेंटिफाई कर रहे हो कि ये वही पर्सन है या नहीं, एंड वहीं ऑथराइजेशन मतलब ठीक है वंस आपने आइडेंटिफाई कर लिया कि ये वो पर्सन है या नहीं, तो उसके बेस पे अब आप उसको कुछ एक्सेस दोगे। इन सिंपल वर्ड अगर मैं आपको बताऊं, लेट्स से आपने, अ, एक होटल स्टार्ट की है एंड उस होटल में बेसिकली तीन, अ, रूम्स है, एक है नॉर्मल, एक है लग्जरी, एक है अल्ट्रा लग्जरी। तो अब आप जो भी आपके होटल पे आएगा सबसे पहले आप, आप उनका आईडी चेक करोगे कि भाई इस, अ, पर्सन ने होटल पे, अ, आई मीन, अ, बुकिंग की है या नहीं। सो आप वहाँ पे उसकी आइडेंटिटी चेक कर रहे हो, बुकिंग चेक कर रहे हो। सो इट्स Authentication, ऑथेंटिकेट कर रहे हो कि यूज़र भाई ये बुकिंग की है या नहीं। एंड वंस आपने ऑथेंटिकेट कर ली, उसके बाद बारी आती है ऑथोराइजेशन कि उसको कौन-कौन सी चीज़ों का एक्सेस आप दे सकते हो। इफ, अ, अगर वो जो यूज़र है, अगर वो नॉर्मल यूज़र है तो आप उसको नॉर्मल वाले जो रूम है आप उसका एक्सेस दोगे, आप उसको अल्ट्रा लग्जरी या लग्जरी का एक्सेस तो नहीं दोगे, है ना। जैसे कि मैं एडमिन हूँ, राइट, आप, आपने नोटिस की होगी कभी भी आपको मेरे इस पेज पे आपको ये दिखाई नहीं देगा, भले ही आप लॉगिन करके ट्राई कर लो, आपको लॉग आउट का ऑप्शन आएगा बट आपको एडमिन का ऑप्शन नहीं आएगा, क्योंकि ये एक ऑथर लाइक ऑथोराइजेशन है, ये मेरे को एक एक्सेस है, ये प्रिविलेज है ये मेरा कि मैं एडमिन हूँ यहाँ पे, ठीक है। सो इसी तरीके से JSON Web Token बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड ये मेक श्योर करता है कि ये जो यूज़र आपके पेज पे है वो जेन्युइन है या नहीं, and if it is genuine then उसको कौन से पेज का हो सकता है ना कोई ऐसे पेज हो जो हमने हिडन करके रखे हो एंड कुछ स्पेसिफिक जो यूज़र है उनको ही दिखाना हो, तो वो वहाँ पे ये JSON Web Token काम आता है, ठीक है। तो जब भी आप जेसन
बताना चाहूंगा गाइस, ये जो पार्ट अभी मैंने आपको एक्सप्लेन की बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको एकदम अच्छे से समझिए, बूझिए, एकदम नोट डाउन करके रखिए, तब जाके आप आगे बढ़िएगा।
तो जब भी आप JSON Web Token की बात करते हो, इसका कुछ स्ट्रक्चर है जो हमें डिफाइन करना होता है इसका, है ना, जिसमें से वी हैव सबसे टॉप पे header, like which contains the meta data about the token, token का भी जो इन्फॉर्मेशन, uh, uh, रखता हो, हालांकि हमें उसका टेंशन नहीं लेना है, आपको नहीं लेना ना मुझे लेना है, ठीक है। Then we have a payload, like now, uh, payload में आप यूजर का जो इन्फॉर्मेशन है उसको वो वहाँ पे हम ऐड कर सकते हैं as an entity, and, uh, like, uh, we have a signature, जहाँ पे एक ऐसा सीक्रेट, uh, सिग्नेचर होगा, एक ऐसा वैल्यू होगा जो सिर्फ सर्वर को मालूम होता है।
ठीक है। And then at the end में वी हैव मल्टीपल ऑप्शन जो मैंने यहाँ पे नहीं लिखा है कि कब तक आपको JSON Web Token चाहिए, कब तक नहीं चाहिए। कभी मेक श्योर करना जब आप आईआरसीटीसी का वेबसाइट देखोगे, Indian railway, believe me guys, I think after like five second, five second बोल रहा हूँ, फाइव मिनट्स या टू थ्री मिनट्स के बाद वो बंद हो जाता है। इवन एस बी आई का जो ऑनलाइन है वो भी बहुत जल्दी बंद हो जाता है। सो, वहाँ पे टोकन्स वो लोग लाइक आफ्टर थ्री मिनट्स या आफ्टर फाइव मिनट्स एक्सपायर कर देते हैं। देन अगेन आपको वापस फिर से लॉग इन करना पड़ता है। तो ये JSON Web Token बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। It's like a card, it's like a token, एक एंट्री है। अगर वो टोकन आपके पास रहा तो आप एंटर कर सकते हो, वरना नहीं कर सकते, सिंपल, ठीक है। ऑल राइट, यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं, सो हालांकि इसके बहुत सारे वो थे, जेसन वेब सिग्नेचर दिखा रहा है एक तो, या दिस इज इट, ये बहुत ही ज़्यादा ऑसम है। यहाँ पे आपको पता चल जाता है पूरा, ये देखो। एंड ये जो एक डेटा है JSON Web Token जिसमें से डिकोडेड, ये उसका हेडर है, ये उसका पेलोड है जिसमें सब नेम एंड देन ये था, and the and then this is the signature, and ये आपका कुछ ऐसा दिखता है। So this is your final JWT जिसके अंदर आपका हेडर होता है, आपका पेलोड होता है, एंड देन आपका सिग्नेचर होता है, ठीक है। आपको पता चल गया, ये लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा, आप चेकआउट कर सकते हो। बट या अब हम इसको काम करते हैं, ठीक है। एंड ये जो नोट्स है मैं गाइस शेयर कर दूंगा, फिलहाल अभी मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, हाँ, वरना ये अच्छा नहीं लगेगा ना, बहुत बड़ा लगेगा ये। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, JSON Web Token लिख देता हूँ, एटलीस्ट इतना तो मैं लिख सकता हूँ। तो सबसे पहले तो JSON Web Token का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको मेक श्योर करना है कि आप कभी ना भूलो, एंड दैट इज़ कि JSON Web Token जो है ना are typically not stored in the database, मतलब वो कभी आपको डेटाबेस पे स्टोर नहीं करना है, उसको ऑलवेज आपको गाइस आपके क्लाइंट साइड बेसिकली आपको अपने ब्राउजर पे ही स्टोर करना है in the form of cookies और, और in the form of local storage, ठीक है। कभी भी आपको सर्वर पे नहीं भेजना है। एंड उसके पीछे का क्या रीज़न है वो मैं आपको बताऊंगा, बट या हो आई होप आपको पता चल गया। एंड ये जो JSON Web Token है ये ऑलवेज आपका सर्वर आपको इशू करता है, आपको असाइन करता है, बेसिकली आपको देता है टोकन जनरेट करके, ठीक है। एंड उसको आप कुकीज़ या तो लोकल स्टोरेज पे आप सेव कर सकते हो, या दिस इज इट। चलो ठीक है, इसको एज इट इज़ में रखता हूँ। एक काम करता हूँ, जब मैं कंट्रोलर पे रहूँगा, जैसे कि मैंने आपको तो बता दिया कि डेटाबेस पे तो हम इसको सेव करना है ही नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं एज अ सर्वर, क्योंकि मैं बैक एंड में काम कर रहा हूँ, मुझे मेरे फ्रंट एंड को उसको पास करना है, ठीक है। सो दैट्स वाई मैसेज के साथ साथ मैं उनको टोकन भी शेयर करना चाहूँगा, and that is nothing but आपको अवेट लिखना ही पड़ेगा क्योंकि वो रिटर्न प्रॉमिस रिटर्न करता है। एंड हाँ, एक चीज़, अब ये जो पार्ट है यूजर क्रिएटेड, इसकी मदद से मैं एक फंक्शन बेसिकली एक मेथड कॉल कर रहा हूँ, and that is generate generate token.
This is it and I know spelling wrong है ये, generate token and oh my god over here also, so it's a generate token, ठीक है। तो अब जब आप, अ, इस तरीके से आपने ये जो, अ, क्रिएट की थी, है ना, उसकी मदद से आप एक फंक्शन कॉल कर रहे हो, तो अब इस फंक्शन को आप डिफाइन कहाँ करोगे, ये कैसे कॉल हो रहा होगा, तो अब मैं आपको बताता हूँ। देखो जनरेट टोकन जो है, अब आपको वापस आपको अपने मॉडल पे आना होगा। अगेन ये जो यूजर स्कीमा है, बिलीव मी it is super power. इसके अंदर now we have one, uh, method जिसका नाम ही मेथड्स है। So we have this methods over here, methods dot, ये जो एक पार्ट है ना गाइस, अब, अब यहाँ पे बेसिकली एक फंक-, ये एक इंस्टेंस है, ठीक है। अब यहाँ पे आपका ये जो जनरेट टोकन जो था, अब आप यहाँ पे इस तरीके से क्रिएट कर सकते हो। ओ माय गॉड, मैं वही बोलूँ क्यों वो इस तरीके से दिखा रहा है। We have a user schema dot, we have a methods, ये देखिए डॉट, ये जो जनरेट मैं पेश कर सकता हूँ, दिस इज इट। सो अब आप देख रहे हो गाइस, ये एक आपका, आप कह सकते हो इट्स योर इंस्टेंस, ठीक है। अब ये एक इंस्टेंस मेथड है, मतलब यूजर स्कीमा डॉट ये जो मेथड्स है इसकी मदद से आप कितने भी फंक्शंस को क्रिएट कर सकते हो एंड वो जो फंक्शन है आप उसको कोई भी इंडिविजुअल पेज में एक्सेस कर सकते हो। So one more time user schema dot methods की मदद से आप कितने भी मेथड्स या फंक्शन क्रिएट कर सकते हो एंड उसको आपको यहाँ पे गाइस सिंपली डिफाइन करना होगा, ठीक है। आपको यहाँ पे इस तरीके से डिफाइन करना है एंड ये जो, अ, पार्ट है, ये जो फंक्शन है, अब आप इसको अपने कंट्रोलर्स पे कहीं पे भी एक्सेस कर सकते हो। सो इस तरीके से मैंने इसको यहाँ पे एक्सेस कर ली, ठीक है। तो ये जो पार्ट है मैं,
बताना चाहूँगा गाइस, ये जो पार्ट अभी मैंने आपको एक्सप्लेन की ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको एकदम अच्छे से समझिए, बूझिए, एकदम नोट डाउन करके रखिए, तब जाके आप आगे बढ़िएगा।
तो ये जो पार्ट है मैं यहाँ पे डिफाइन कर रहा हूँ and with the help of this methods आप कितने भी फंक्शन क्रिएट कर सकते हो। मैं बार बार आपको ये बता रहा हूँ, इस पर जोर दे रहा हूँ क्योंकि ये बहुत जगह काम आएगा। दिस इज इट, ये मेरा पार्ट हो गया। यहाँ पे मैं यहाँ पे चलता हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया गाइस, JWT को बहुत ही ज़्यादा ईजी है, इसमें सिर्फ दो ही चीज़ें, again J W T dot sign, J W T dot verify, simple यही दो चीज़ें इसमें भी, like we have in now bcrypt, ठीक है। लेकिन सबसे पहले हमें इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा। आ, मैं यहाँ पे चलता हूँ। So we have a JSON web token, है ना। So JSON web and then token में आई नो बहुत छोटा लग रहा है आप लोगों को, ये तो जूम कर देता हूँ मैं, refresh. So we have this JSON web token, इस पर मैं चलता हूँ। आप देख सकते हो माई गॉड वीकली डाउनलोड्स, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। मैं अगेन टर्मिनल ओपन करता हूँ। सो गाइस सिंपली इसको मैंने यहाँ पे कर दी है इंस्टॉल एंड या मेरा इंस्टॉल हो गया तो कोई टेंशन नहीं है। मैं एज इट इज इसको रखता हूँ, एकदम टॉप पे मैं चलूँगा भैया। Let's go with const JSON, uh, JWT will be equal to, again you need to require it, यहाँ पे आपको चलना होगा। आ, ये तो क्या है, JSON Web Token है ना, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, JSON Web Token सिंपल, ठीक है। सो ये जो JWT है आपको ओवर here आना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है। गाइस बिलीव मी ये बहुत ही ज़्यादा ईजी है, आपको मतलब मज़ा आ जाएगा, ठीक है। So try and then catch पे मैं चलता हूँ। यहाँ पे गाइस पहले ही डॉट एरर होगा। So we have a console dot error and ये जो भी एरर आया होगा मैं यहाँ पे रख दे रहा हूँ, ठीक है, मुझे मतलब नहीं उससे। अब यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, मुझे देखो आ, ये जो भी JSON Web Token है मुझे रिटर्न करना होगा क्योंकि मैं वहाँ पे कॉल कर रहा हूँ। सो रिटर्न तो मैं लिखूंगा। So we have a JWT dot sign method. इसके अंदर जैसे कि मैंने आपको बताया सबसे पहले we need to pass the payload. Payload मतलब उस यूज़र की आइडेंटिटी जो आप शेयर करना चाहते हो। मैं बोल देता हूँ मुझे यूज़र आईडी शेयर करना है, ठीक है, user and then ID and ये जो पार्ट होगा ये होगा this dot underscore I D dot to string. तो बेसिकली यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, मेरी जो आईडी है उसको मैं स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके फिर मैं इसको पास कर दे रहा हूँ यूज़र आईडी को, ठीक है। एंड उसी तरीके से ईमेल में पास कर रहा हूँ एंड मैं बोलूँगा दिस डॉट ईमेल, ठीक है। सिंपल है, तो मैंने आपको बताया था दिस में गाइस आपको सारा डेटा आ जाता है। एंड देन इज एडमिन, वो एडमिन है या नहीं वो डेटा भी मैं इसके अंदर पास करना चाहूँगा, इज एडमिन करके, is admin, this is it, perfect. So this is your payload, ठीक है। आ, ये देखो कर्ली ब्रेसेस के बाद एक कॉमा देना है। Here you need to pass that signature, अब आपको वो सिग्नेचर पास करनी है, ठीक है। तो उसके लिए अगेन सिग्नेचर तो आपका इंपॉर्टेंट है जो सिर्फ सर्वर को पता होना चाहिए। सो डॉट ई एन बी पे हम चलेंगे। सो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा इस तरीके से JWT, तो आप कुछ भी लिख सकते हो, like it's totally up to you, underscore and then key, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, मैं लिख देता हूँ वर्ल्ड बेस्ट, है ना, like MERN series by Thapa Technical, <laughs> ठीक है। इस आई नो स्पेलिंग रॉन्ग है बट ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं मुझे। तो मैं लाइक इसको एक बार बैक करके यहाँ पे आऊँगा तो अब ये दो, ये भी मेरा हाइड हो गया, बट इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। सो मैं मॉडल पे आऊँगा, वो भी हो, ठीक है, इस जगह पे। So we have a process dot, we have a E N B dot ये वाला पार्ट। सो मैंने मेरा सीक्रेट की जो है वो भी मैंने पास कर दी है। एंड या I know it's a secret, and यहाँ पे स्पेलिंग रॉन्ग हो रखी है, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, फिर से यहाँ पे चल के पेस्ट कर देता हूँ। कंट्रोल एस सेव, यहाँ पे कंट्रोल एस सेव, ओवर here मॉडल पे, राइट। सो या दिस इज इट। एंड, uh, मैं एक और डेटा पास करना चाहूँगा जो कि एक ऑप्शनल है, and that is expires and then in. देखो ऑटोमेटिक सजेशन आता है जो कि बहुत अच्छी, मैं बोलता हूँ तीस दिन बाद ऑटोमेटिक इसको एक्सपायर कर दीजिए आप। या दिस इज इट, कुछ नहीं करना था, बस इतना ही है। हमने, आ, एक मेथड, आ, इंस्टेंस मेथड, ये जो है ना मेथड्स, तो ये, ये आपका एक इंस्टेंस मेथड कहलाता है जिसमें आप कितने भी फंक्शंस क्रिएट कर सकते हो। एंड, uh, हमने सिंपली इस तरीके से क्रिएट की एंड टोकन मैंने जनरेट की और मैं रिटर्न कर दे रहा हूँ। रिटर्न करके कहाँ जाएगा वो, मेरे कंट्रोलर पे जाएगा ओवर हियर। आ, तो बेसिकली इस टोकन पे ऐड हो जाएगा। एंड साथ ही साथ यहाँ पे आप एक और काम कर सकते हो, यहाँ पे इफ़ यू वांट आप गाइस यूज़र आईडी ये जो है ना ये भी आप यहाँ पे पास कर सकते हो, क्योंकि ये जो यूज़र क्रिएटेड डॉट, अब उसके अंदर देखो आईडी तो ऑलरेडी है, बट वो जो मेरा अंडरस्कोर आईडी है उसको मैं कन्वर्ट करना चाहूँगा टू स्ट्रिंग में, ठीक है। एंड ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है करना, क्योंकि क्या होता है ना कि एक जो कॉम्पेटिबिलिटी होता है वो बरकरार रहता है। एंड ये क्या हो रखा है यहाँ पे ऐसा, ये डॉट होगा, ठीक है। दिस इज इट, मैं बताता हूँ। ये जो पार्ट है आपको थोड़ा सा लग रहा होगा कि ये क्या हो रहा है, ठीक है। तो मेरे पास इसका एक सोल्यूशन तो है जो मैं भी आपके साथ मैं, अ, शेयर करना चाहूँ। सो या दिस इज इट, या मुझे मिला कोड एक जो मैं रख देता हूँ। देखो in most cases converting underscore ID to a string is a good practice because it ensures consistency and compatibility across different JSON Web Token libraries and systems. It also aligns with the expectations that claims in a JWT are represented as a string. So ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि JSON Web Token को मोस्टली स्ट्रिंग में रिप्रेजेंट किया जाता है, तो वहीं पे अगर स्ट्रिंग के बदले अगर आप कुछ और पास कर देते हो, इन आवर केस ये जो अंडरस्कोर आईडी है, कभी आप मेक श्योर करना, एकदम ध्यान से देखना, वो कभी भी आपका एक स्ट्रिंग नहीं होता, वो खुद अपने आप में एक ऑब्जेक्ट है। ये देखिए, देख रहे हो, आपका ये जो अंडरस्कोर आईडी है वो अपने आप में एक ऑब्जेक्ट है, ना कि एक स्ट्रिंग है। तो इसलिए मैंने ये जो पार्ट है इसको भी एक स्ट्रिंग हो बोल के मैंने स्ट्रिंग में कन्वर्ट की है। दिस इज इट, इतना मेरा काम तो हो गया। अब एक काम करता हूँ, ये मैंने यहाँ पे पास तो कर दी है, मैं यहाँ पे चलता हूँ, सिक्स के बदले सेवन कर देता हूँ, है ना, कंट्रोल एस सेव एंड मैं सेंड पे क्लिक कर देता हूँ एंड बूम गाइस, ये देखिए मुझे मेरा टोकन मिल गया एंड मुझे मेरा यूज़र आईडी भी मिल गई। अब मैं एक काम करूँगा, मुझे रेस्पॉन्स में मुझे ये डेटा नहीं भेजना है, तो मैं क्या करूँगा, इंस्टेड ऑफ यूज़र क्रिएटेड मैं एक मैसेज लिख देता हूँ and that is nothing but registration, uh, successful, simple, या registration successful, this is it. So मैं अब instead of seven I will go with eight and then मैं रेस, uh, पे क्लिक करता हूँ, बूम गाइस, मैसेज में रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल, टोकन मुझे मिल गई है, सर्वर ने टोकन मुझे शेयर कर दी, हम फ्रंट एंड में आगे बहुत इजीली गेट कर सकते हैं। एंड या गाइस दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतने। ये जो जेसन वेब टोकन था ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था, होप आपको पता चला होगा, आपको इंस्टेंस मेथड के बारे में पता चला कितनी ईजिली अब आप यहाँ पे कितने भी फंक्शन क्रिएट करो मॉडल्स में जाके आप उसको बहुत ईजिली गेट एंड डिफाइन कर सकते हो।
So guys अगर।
Alright guys, this is it. आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको बहुत ही ज्यादा पसंद होगा। गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कर दीजिएगा, कमेंट कीजिए अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। And next target is 1 million subscriber. So अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर दीजिएगा। मिलता हूं मैं अब आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.